नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं जॉब प्लेसमेंट 100 परसेंट। मैं mukesh kumar इस वक्त की बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हूं। जैसा कि हम देख सकते हैं मध्य प्रदेश शिक्षा भर्ती 2018 जो कि हम देख सकते हैं वर्तमान में भर्ती हो चुकी है, कुछ पदों पर नियुक्ति मिल चुकी है, आधे से अधिक पद फ्रेंड्स भर चुके हैं, लेकिन सेकंड राउंड की जो काउंसलिंग है कब तक होगी, साथ ही नियुक्ति कब मिलेगी और पुनः जो हम देख सकते हैं भर्ती प्रक्रिया कैसे की जाएगी, साथ ही जो प्रावधान रखे गए थे एक साथ डबल डिग्री करने वालों के लिए अब खुशखबरी है। यूजीसी की गाइडलाइन अनुसार विशेष समिति का निर्णय किया गया है, जिसमें शिक्षक भर्ती की जो ए टू जेड जानकारी आप तक मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आप वीडियो में बने रहें, वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें, तभी जानकारी स्पष्ट हो पाएगी किस तरीके से एलाइड सब्जेक्ट में फ्रेंड्स है नियुक्ति मिल पाएगी, साथ ही दो डिग्री यानी डबल डिग्री करने वालों को कैसे नियुक्ति मिलेगी, इस सब की जानकारी यदि आपको पूरी जानना है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस रखें, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की जानकारी हमारी सबसे पहले प्राप्त हो सकेगी। तो लेस को पढ़ते हैं विस्तार से जानकारी को, ए टू जेड जानकारी आप तक मिलने वाली है कि कैसे आपको फ़ायदा मिलेगा। लगभग हम देख सकते हैं 500 जो अभ्यर्थी थे एलाइड सब्जेक्ट से और डबल डिग्री से, उन्हें होल्ड किया गया था, बाहर किया गया था। अब जो दूसरी काउंसलिंग होगी जिसमें नियुक्ति दूसरी हम देख सकते हैं मिलेगी, एक और दो में जो भी अभ्यर्थी हैं उनको लाभ होने वाला है। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। आप देख सकते हो यह खबरनामा आपके लिए खास होने वाला है। mptet शिक्षा भर्ती2018 की ए टू जेड जानकारी आपको मिलने वाली है। कैंडिडेट को मिलेगी नियुक्ति, एलाइड सब्जेक्ट में किसकी पीजी मान्य की जाएगी, कैसे दो डिग्री करने वाले अभ्यर्थी नौकरी पा सकते हैं। यदि सबकी जानकारी आपको डीपली जानना है तो चैनल में बने रहें और वीडियो पूरा देखें। तीन साल से नियुक्ति का इंतजार कर रहे double degree allied subject category के चयनित शिक्षकों को सरकार ने राहत दी है, जिन्होंने एजुकेशन से और दो दूसरी रेगुलर पढ़ाई कर कर हासिल की है उन्हें नियुक्ति मिल सकती है। शिक्षा भर्ती 2018 में अब तक सेशन में दो डिग्री करने वाले के मान्य होंगे, लेकिन शर्त यह रखी गई है कैसे इन्हें मान्यता मिलेगी, किस प्रकार इन्हें नियुक्ति रखेगी या नियुक्ति कैसे मिल सकती है। एक डिग्री प्राइवेट होनी चाहिए, वहीं दूसरी डिग्री हम देख सकते हैं डिस्टेंस से हो या पत्राचार से की गई है तो आपको मान्यता मिल जाएगी। दूसरी डिग्री रेगुलर होना चाहिए, अगर दोनों डिग्री रेगुलर हैं तो उसे अमान्य कर दिया जाएगा। हाँ, अगर दोनों डिग्रियां प्राइवेट और डिस्टेंस हैं तो आप भी नियुक्ति पा सकते हैं। तो इससे स्पष्ट है कि एक डिग्री रेगुलर और एक प्राइवेट चल जाएगी। तो ये एग्जाम्पल के थ्रू आप मान सकते हैं कि आपने 2018 में बीएड रेगुलर किया है और इसी साल किसी भी सब्जेक्ट से रेगुलर ही पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, ऐसे में आप अमान्य होंगे। हाँ, अगर आपने इनमें से कोई एक कोर्स प्राइवेट डिस्टेंस किया है और दूसरा रेगुलर किया है तो यह अमान्य हो जाएगा। सेक्शन में हम देख सकते हैं सेशन की गई दोनों डिग्रियां डिस्टेंस में हों या प्राइवेट में हों, इन तभी आप चाहेगा कि बस रेगुलर ही एक वक्त में दो डिग्रियां नहीं होनी चाहिए, एक रेगुलर होना चाहिए और एक डिस्टेंस में, तो आपको नौकरी मिल सकती है। एमएससी माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी से जुड़े लाइट सब्जेक्ट जैसे चयनित शिक्षकों के सामने नई शर्त रखी गई है। है वो यह है कि ग्रेजुएशन क्वालिफाइड सब्जेक्ट से किया हो। इसका मतलब यह है कि ग्रेजुएशन यानी बीएससी के सब्जेक्ट में जूलॉजी और बॉटनी ज़रूरी होना है। इससे यह स्पष्ट हो गया है कि जो 6000 पदों पर इसको शिक्षा विभाग नियुक्ति करने वाला है तो इसमें लाभ मिल सकता है। सरकार के नए फैसले से किन कैंडिडेट को कितना फ़ायदा होगा, जिन्हें नौकरी मिलेगी, इलाज सब्जेक्ट में कितनी पोस्ट है, ग्रेजुएशन पीजी मान्य की जाएंगी, इस पर हम आगे चर्चा करेंगे। एक ही वक्त में एक साथ की गई दो डिग्रियाँ मान्य कैसे होगी? एक डिग्री प्राइवेट हो, एक डिस्टेंस ग्रेजुएशन से हो, दूसरी डिग्री रेगुलर हो और ऐसे कैंडिडेट को नियुक्ति मिल सकती है जिसमें प्राइवेट और डिस्टेंस एजुकेशन से दोनों डिग्रियाँ एक साथ में की गई हों। अब बात करते हैं सबसे ज़्यादा किसे लाभ मिलेगा। एक साथ दो डिग्री करने वाले ऐसे उम्मीदवार जिन्होंने रेगुलर बीएड किया हो, इसी सत्र में पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो, ऐसे लगभग 500 से अधिक उम्मीदवार हैं जिसको लाभ अब मिलने वाला है। दोनों डिग्रियां उनकी मान्य कर ली जाएंगी। इलाज सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएशन करने पर किसे लाभ मिल सकता है? कई उम्मीदवार ने तो आप देख सकते हैं मेन सब्जेक्ट से सह विषय यानी इलाइट सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, जैसे इस प्रकार की कुछ केस देखे गए हैं जो कि हम देख सकते हैं बॉटनी में भी है और जूलॉजी के साथ है। इस तरीके से उनके दस्तावेज से सत्यापन किए जाएंगे। बायोलॉजी के इलाइट सब्जेक्ट में पीजी करने वालों के किन उम्मीदवारों को फ़ायदा मिल सकता है, तो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। बायोलॉजी में जो इलाइट सब्जेक्ट हैं, माइक्रोबायोलॉजी, एग्रीकल्चर, इस इनको फ्रेंड्स फ़ायदा मिल सकता है। सबसे अधिक हम ये जान सकते हैं कौन प्रभावित होगा। तो ये सबकी जानकारी यदि आपको डीपली जानना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, जहां पर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके माध्यम से आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। एलाइड सब्जेक्ट क्या है, यानी यूजी पीजी में कई सह विषय होते हैं जिसके आधार पर एलाइड सब्जेक्ट रखा गया है। मैथमेटिक्स आपके सामने है, जिसमें आप देख सकते हैं सब्जेक्ट स्पष्ट किए गए हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। केमिस्ट्री में भी है, फिजिक्स में भी है, हिंदी में भी है, वहीं राजनीति, समाजशास्त्र, इतिहास आदि जो सब्जेक्ट हैं इसमें राइट सब्जेक्ट रखे गए हैं, इनको फ्रेंड्स नियुक्ति मिल सकती है। कोई भी डाउट हो क्लियर करने के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्राप्त हो जाएगा। साथ ही आप वीडियो में देख सकते हैं, जैसे सीधी बात कर सकते हो, समाधान पा सकते हैं, कब तक आपको नियुक्ति मिलेगी, कब पुनः राउंड में नियुक्ति होगी वर्ग एक और दो की। वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।